गुड मॉर्निंग चिल्रेन, अब आप तो पैट और वाइल्ड अनिमल्स के बारे में तो अच्छे से चानते हो, है ना? पैट मिन्स जिनको हम घरों में पालते हैं, इनको डोमेस्टिक अनिमल्स भी कहते हैं, और वाइल्ड अनिमल्स जो की बहुत ही डेंजरस होते हैं, और जो की जंगलों में पाय जाते हैं, आज हम एक बार फिर से पैट और वाइल्ड अनिमल्स के बारे में रेट करेंगे, ठीक यहां कुछ पैट्स दिख रहे हैं दिख रहे हैं के पिक्चर दिख रहे हैं सबसे पहले देखिए यह क्या है इसको क्या कहते हैं इसका नेम है बजडी गर्स यह आस्ट्रिलियन पैरेट होता है ओके नेक्स्ट है कैट यह क्या है कैट को सब लोग जानते हो ना लोग कुछ लोग अपने घरों में कैट को भी पालते हैं इसके बेबी को किटन कहते हैं कैट बेबी किटन फिर नेक्स्ट है हैं हैंस्टर हैंस्टर यह एक प्रकार का चुह है फिर नेक्स्ट है गोल्ड फिश क्या है ये goldfish इसको लोग अपने घरों में पालते हैं aquarium में लोग अपने घरों में इसको रखते हैं फिर next है dog कौन है ये dog dog means कुत्ता कुत्ते को भी लोग अपने घरों में पालते हैं है ना फिर next है parrot parrot means दोता इसको भी लोग अपने घरों में पालते हैं ये क्या है rat, rat means चूहा, कुछ लोग चूहे को भी अपने घर में पालते हैं, फिर क्या है, turtle, क्या है ये turtle, turtle means का चूह, फिर next है guinea pig, ये south america में पाय जाता है, और वहां के लोग इसको अपने घर में पालते हैं, फिर ये क्या दिख रहे हैं कुछ, rabbits दिख रहे हैं, रैबिट्स को भी लोग अपने घारों में पालते हैं फिर नेक्स देखिए पेज नंबर 15 यहां को किसकी पिक्चर दिख रहे हैं वाइल्ड एनिमल्स के कौन है ये वाइल्ड एनिमल्स है फिर्स कौन है जिराफ कौन है जिराफ इसकी गर्दन देखिए जो नेक होती है लंबी-लंबी सी होती है न फिर नेक्स देखिए एलिफेंट कौन है ये एलिफेंट एलिफेंट मिन्स हाथी फिर नेक्स देखिए डियर कौन है ये डियर फिर देखिए ये कौन है टाइगर कौन है ये टाइगर फिर next देखिए kangaroo कौन सा animal है यह kangaroo यह अपने बेबी को कहा रखता है एसे पेट में इसके ठैली बनी होती है और उसके अंदर वो अपने बेबी को रखता है फिर next कौन है leopard कौन है बच्चो यह leopard फिर next यह कौन सा animal है black bear कौन है black bear फिर next कौन है fox यह कौन सा अनिमल है fox फिर last में देखिए यह कौन है lion कौन है lion तो आपको बच्चो यह wild animals और यह कुछ pets दिख रहे हैं इनको अच्छे से रीट करना है दोनों pages आपको एक बार अच्छे से रीट करना है ठीक है ना बच्चो ओकी thank you children have a nice day